Hello friend, good evening, welcome back to my channel Hulas.radhika। कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग ठीक होंगे। तो बहुत टाइम बाद आज हम ब्लॉग स्टार्ट करेंगे। ब्लॉग नहीं है, बस ऐसे ही दो तीन मिनट कुछ ऐसे आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। शायद आप हम करें ब्लॉग बीच बीच में, क्योंकि बहुत बार हम बोले ब्लॉग करना हमको बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत ही ज़्यादा पसंद है, क्योंकि इसमें एक मेमोरी शेयर होता है ना कि हम यूट्यूब पे कभी भी इनकम के लिए नहीं आए, ना हमको यूट्यूब से कोई इनकम का उम्मीद है, क्योंकि हम मेहनत ही नहीं करते तो इनकम का उम्मीद ही क्या करना है यूट्यूब पे। एंड यूट्यूब पे बस हम अपना मेमोरी के लिए आते हैं कि ये सब ब्लॉग बाद में जब देखो ना, जैसे अभी ये मेरा एक चैनल है पुराना, उस उस पर दो साल तीन साल पहले हम ब्लॉग डालते थे कंटिन्यू, तो वो देखते हैं तो अच्छा लगता है कि चलो दो तीन साल दो तीन साल पहले हम ऐसे थे, मेरी बेटी ऐसी थी, तो वो एक मेमोरी कैप्चर होता है। तो इसीलिए यूट्यूब बहुत अच्छा लगता है करने के लिए। एंड इधर जब से अपना बिजनेस स्टार्ट किया तब से तो बिल्कुल ही टाइम ही नहीं मिलता है कुछ भी करने का। तो फिर भी सोचे थोड़ा बहुत टाइम निकाल के बीच बीच में एक ब्लॉग डाले जो कि मेरे मेमोरी के लिए रहेगा। एंड कंटिन्यू करेंगे, देखते हैं। एंड हम लोग अभी बाहर भी जाने वाले हैं कुछ दिन में, तो उसका भी ब्लॉग आएगा। एंड कहाँ जाने वाले ये सब आप लोगों के साथ बाद में शेयर करेंगे। तो अभी ऐसे ही बैठे हैं बेड पे, अभी आठ बज रहा है, तो सोचे थोड़ा बहुत स्टार्ट <laughs> करते हैं। एंड अभी मेरे भतीजा भतीजी मेरी बेटी सब टीवी देख रही है देख रही है। एंड ये मच्छरदानी अभी रात को लगेगा, तो इसीलिए इस पर रखा हुआ है, अभी जस्ट निकाल कर इधर लगाए हैं। एंड और सब क्या ही बोले, चलिए बने रहिएगा ब्लॉग में। एंड और मेरे लाइफ में ना क्या ही बोले, मतलब ऐसे कोई बाहर का कोई पर्सन नहीं है ही नहीं जिससे हम कुछ भी शेयर कर सके। तो यूट्यूब एक मेरे लिए बहुत बड़ा सहारा है कि हम जब जो मन हो अपना बात शेयर कर सके। एंड ये लाइफ टाइम रहेगा इस पर, क्योंकि जब हमको मन होगा देखने का तो हम ये देख सकते हैं। तो इसीलिए हमको यूट्यूब पे वीडियो डालना बहुत ज़्यादा पसंद है। एंड मेरे लाइफ का तो क्या ही बोले, कोई नहीं कोई नहीं है, मतलब बस हस्बैंड एंड मेरी बेटी, बस इतना ही है मेरा दुनिया में। <laughs> अभी यही है, अभी भी यही है। एंड आज छः साल से बस इतना ही है। ससुराल में भी ज़्यादा कुछ रिश्ता नहीं है, मतलब रिश्ता तो है लेकिन जब बस नाम का रिश्ता है। एंड मायके की तरफ से तो कुछ है ही नहीं है। एंड फ्रेंड ये सब कुछ भी नहीं है मेरे लाइफ में, सब कुछ बहुत, बहुत कोई रिश्ता ही नहीं है, बस इतना ही बोलना चाहते बस मेरे हस्बैंड एंड मेरी बेटी, यही मेरे लिए सबसे बड़ा रिश्ता है। एंड कुछ रिश्ते हैं बेनाम का रिश्ता जिसका कोई मतलब ही नहीं है, बस ऐसे ही मन में है। तो इसीलिए भी हम यूट्यूब पे अपना वीडियो बनाते हैं, क्योंकि अच्छा लगता है वीडियो पे, मतलब वीडियो में कुछ भी बन, अपना मन का बात शेयर करना। एंड कभी अपन अच्छा चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। एंड जैसे कि अभी हम बिज़नेस स्टार्ट किए हैं तो नेपाल में कैसे ऑनलाइन बिज़नेस करते हैं ये सब भी हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, अगर आप लोगों को जानना होगा तो। ऐसे तो मेरे हमको पता है कि मेरे यूट्यूब पे ज़्यादा कोई ज़्यादा सब्सक्राइबर है नहीं, फिर भी हम अपने जो चीज़ हम जानते हैं एंड ये ऑनलाइन बिजनेस के बारे में हम सब कुछ शेयर करेंगे आप लोगों के साथ कभी किसी ब्लॉग में। एंड सब कुछ बताएंगे भी अच्छे से, ताकि आप लोगों को भी हेल्पफुल हो और जो भी नेपाल से देख रहे हैं वो फ्रेंड लोग के लिए हेल्पफुल हो ये वीडियो। ये नहीं मतलब आने वाला वीडियो हेल्पफुल हो, पता नहीं हम क्या क्या बोल रहे हैं।
तो बस वही सब आप लोगों के साथ भी शेयर करेंगे, कैसे मेरे दिमाग में आइडिया आया एंड कैसे हम अपना बिज़नेस स्टार्ट किए। एंड बहुत अच्छा एक हाउस वाइफ के लिए ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। वो भी इस कंडीशन में कि जिसका मतलब कोई है नहीं। अब जैसे मेरा बेबी है एंड मेरे हस्बैंड काम करते हैं, उनका अपना काम रहता है। एंड हम घर में थे, हम एज ए शेयर मार्केट में पहले बहुत ज़्यादा शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते थे। एंड शेयर मार्केट से हमको अच्छा खासा प्रॉफिट होता भी था, बहुत पहले से हम करते थे। एंड बीच में फिर हम बंद कर दिया। एंड उसके बाद अचानक से ये कैसे मेरे दिमाग में आया इस बिज़नेस के बारे में, ये सब सब कुछ हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे एंड आप लोगों के साथ भी अपना आइडिया शेयर करेंगे ताकि आप लोगों को, आप लोगों को भी करना हो तो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो। एंड जो हम बता रहे थे कि एक हाउस वाइफ के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि घर बैठे करना ना बहुत ही अच्छा काम है ये, बहुत ज़्यादा अच्छा। एंड हस्बैंड तो सपोर्ट करते हैं क्योंकि उनके बिना सपोर्ट के नहीं हो पाता, हस्बैंड का पूरा सपोर्ट रहता है, वो भी करते हैं। एंड जैसे कि मेरे घर में कोई नहीं है, मेरे सास ससुर देवरानी जेठानी कोई भी नहीं है, जैसे हाँ, हम हस्बैंड एंड मेरी बेटी बस तीन ही रहते हैं। एंड ना हमको कोई मायके का सपोर्ट है ना ससुराल का कोई सपोर्ट है। तो मेरे लिए ये चीज़ बहुत ज़्यादा ही अच्छा है क्योंकि हमको बच्चा को भी देखना होता है, अपने हस्बैंड का घर घर को, हस्बैंड को, बच्चा को सब कुछ मैनेज करना होता। तो मेरे लिए ये बिज़नेस बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, बहुत ज़्यादा। तो इसीलिए हम सच में पहले हम सोचते थे ना शादी के बाद, क्योंकि शादी से पहले हम जॉब करते थे तो हम शादी के बाद सोचते थे कि बहुत टाइम तक तो हम शेयर मार्केट किए एंड फिर दिया भी हुई थी, तो इसीलिए हम शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते थे। तो उससे भी मेरा अच्छा खासा प्रॉफिट होता था। लेकिन हम घर में कभी नहीं बैठना चाहिए। जब मेरा पढ़ाई कंप्लीट हुआ ना तभी से हम कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ करते थे, मतलब अर्निंग कुछ ना कुछ करते थे, क्योंकि हमको घर में बैठना कभी भी पसंद नहीं था। तो शादी के बाद भी दिमाग में यही था कि हम कुछ ना कुछ करेंगे, लेकिन शादी के बाद बेबी हुआ एंड उसके बाद कोविड ये वो, फिर बहुत मतलब नहीं कर पा रहे थे कुछ भी। तो इसी के बाद फिर अचानक से ये चीज़ माइंड में आया एंड भगवान की कृपा से बहुत जल्दी मतलब सक्सेस हुआ, नज़र ना लगे लेकिन बहुत जल्दी मतलब सक्सेस हुआ मेरा business and hundred percent husband का सपोर्ट था। स्टार्टिंग में तो नहीं था, जो बात है स्टार्टिंग में उनको नहीं लगता था कि ऐसे मतलब चलेगा, वो बोलते थे ये सब इंडिया में होता है, नेपाल में इतना ज़्यादा ऑनलाइन का वो नहीं है। लेकिन जब मतलब स्टार्टिंग बाद जब चलने लगा तो हस्बैंड को भी बिलीव एंड वो भी फुल सपोर्ट करते हैं। तो इसी तरह से मेरा बिजनेस चलने लगा एंड भगवान की कृपा से अभी बहुत ज़्यादा ही अच्छा है। एंड तो यही सब है। तो पूरा दिन मेरा उसी में बिजी, उसी काम में बिजी रहते हैं पूरा दिन। तो एक दिन हम आप लोगों के साथ पूरा प्रॉपर ब्लॉग बनाकर शेयर करेंगे कि कैसे क्या होता है एंड आप लोगों के लिए, आप लोगों के लिए भी हेल्पफुल हो ये भी, मतलब मेरा जो वीडियो आएगा तो आप लोगों के साथ भी हम सब कुछ ही शेयर करेंगे, कैसे क्या है, कैसे क्या करना पड़ता है इसके लिए, ताकि आप लोग भी अर्निंग कर पाओ। एंड स्पेशली हाउस वाइफ जो घर बैठे करना चाहती, जिसके पास कोई <laughs> नहीं है सहारा, मतलब एक होता है ना बेबी होने के बाद अगर आप या तो बच्चा को देखो या अपना करियर चूज करो, वही होता है सारा। एंड जो जॉब करती है बेबी होने के बाद बहुत सारी हाउस वाइफ का करियर मतलब ख़त्म हो जाता है। तो ये ना बहुत अच्छा मतलब है सब वो हाउस वाइफ लोगों के लिए। तो हम आगे ज़रूर शेयर करेंगे। तो रहने दीजिए ये ब्लॉग को यहीं तक। एंड पता नहीं।
एंड ये ब्लॉग में हम क्या क्या बोले पता नहीं तो हम ज़रूर दूसरी ब्लॉग लेकर आएँगे आप लोगों के साथ एंड सब कुछ ही अच्छे तरीके से शेयर करेंगे। तो रहने देते ये ब्लॉग को यहीं तक, हम बस आप लोगों के साथ थोड़ा बहुत शेयर किया एंड बहुत टाइम से ब्लॉग स्टार्ट नहीं किए थे तो सोचे चलो स्टार्ट करते डेली आजकल आजकल करते दिन तो ऐसे ही काम में ही निकल जाता, फिर पूरा दिन टाइम ही नहीं निकलता। तो हम सोचते हैं कि ब्लॉग करना हमको बहुत ज़्यादा पसंद है तो ऐसे तो डेली ब्लॉगर जो कुकिंग पूरा दिन का काम वो सब तो अब हम नहीं दिखा पाएँगे क्योंकि हम किचन का काम ज़्यादा करते ही नहीं है। जब से हम ये बिज़नेस स्टार्ट किए तब से मेरे घर में हाउस हेल्पर पहले भी थी, लेकिन वो बर्तन झाड़ू पोछा के लिए थी एंड खाना हम खुद से बनाते थे तो हमको वो सब शेयर करते शेयर करते थे ब्लॉग में, लेकिन अभी ऐसा नहीं है क्योंकि खाना बनाने के लिए भी है। तो बीच बीच में हम कुछ कुछ कुक करते हैं, जैसे हमको अपना पसंद का कुछ बनाना हो तो, नहीं तो नॉर्मली हाउस हेल्पर ही मतलब आकर वो खाना भी बना देती है क्योंकि हमको टाइम ही नहीं रहता है। मॉर्निंग में जागने के बाद, दिया को स्कूल भेजने के बाद फिर जल्दी जल्दी से हमको अपना बैठना पड़ता है, अपने काम पे ध्यान देना पड़ता है। तो इसीलिए पूरा दिन मेरा तीन तीन चार बजे, सुबह आठ नौ बजे से तीन चार बजे तक मेरा ऐसे ही निकल जाता है। एंड फिर रात को भी लेट से सोना होता है जब से ये बिज़नेस स्टार्ट किए तब से। तो फिर टाइम ही नहीं मिलता तो इसी के वजह से फिर हाउस हेल्पर ही रखना मतलब खाना बनाने के लिए भी रखना पड़ा है, कुक रखना पड़ा है। तो वही कर देती है तो ज़्यादा कुछ ऐसा रहता नहीं है। तो पहले तो काम घर का करते थे थोड़ा बहुत तो वो सब शेयर करते थे। तो ऐसे तो अब मेरा उस टाइप का ब्लॉग नहीं आएगा, जैसे पहले आता था कुकिंग का एंड पूरा घर क्या क्या करते थे, ये सब दिखाते थे, वो सब तो नहीं आएगा। लेकिन हाँ जो भी करेंगे, जितना होगा, जो होगा बिज़नेस से रिलेटेड एंड कभी कुछ स्पेशल बनाए या कोई रेसिपी तो आप लोगों के साथ हम ज़रूर शेयर करेंगे। एंड मेरा भी एक मेमोरी रहेगा, जैसे कि हम बताएँ यूट्यूब पे हम अर्निंग के लिए कभी नहीं आए हैं। हम पहले भी मेरा एक पुराना यूट्यूब चैनल था तो उस पर हम बहुत सारा वीडियो डाले थे, सौ डेढ़ सौ वीडियो से भी ज़्यादा था, प्रॉपर ब्लॉग डालते थे एंड डेली डालते थे, बहुत मेहनत किए थे वो कोरोना के टाइम पे, कोविड के टाइम पे। लेकिन फिर उतना ज़्यादा ध्यान नहीं दिया हम। उसके बाद कुछ प्रॉब्लम हुआ मतलब वो चैनल पे ना बहुत सारे लोग बहुत कुछ बोलने लगे थे तो वो सब भी हम कभी बाद में मन होगा तो आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो चलिए रहने देते ये ब्लॉग को यहीं तक एंड बने रहिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय, गुड नाइट।